कि नहींत क्लास के सभी बिंद्धार्तमद एक बाद फिर ओनलान क्लासेश में सवागर देखिए हमने बाग का पार्ट आपके लिए पढ़ाया था पहले जो आदा हो चुका है अब इसके बाद आदे पार्ट यहां तीसरे पद में आई सीधी रहा से गईना सीधी रहा सुसेम सेतू पर खड़ी थी बीत गया दिन आहा यहां कभी ललद्य है बता रही है कि इसर की प्राप्ति का जो मार्ग होता है उस मार्ग को जो विक्ति चुनता है और चुने हुए मार्ग पर जो विक्ति नहीं जा पाता है और वो किसी अनंत्र द्वार पर चला जाता है यानि कि गलत रास्ते पर या दूसरे रास्ते पर चला जाता है तो उस र रास्ते पर चल पाए इसके लिए क्या है लगाद्य कहती है कि इस इसर को संबोज़त करते हुए कवित्री कह रही है क्या कहती है कि आई सीधी रहा से गई ना सीधी रहा अखर सुसेम से तुपर खड़ी थी बीट गया दिन हाहा कि मैं क्या है इसर ने मुझको जर्म दिया अब जर्म देने के पष्चात इसर के सब के लिए क्या है सुमागर लेकर चलता है सुमागर पर जाने के लिए कहता है परन्त मनश्य अपने कार्जोय से ऊस्षीधे रहा पर ना जाकर और वो ऐसे रहा चुन लेता है जिससे वो इस्वर के प्राप्ती नहीं कर भाता है तो केबल का समर्पण भाव के द्वारा ही इसवर को प्राप्त किया जा सकता है अगर ईश्वर के प्रति ब्हक्ति समयरपित हो तो वो कहाई एश्वर को प्रतप्त कर सकता है तो सेम से तू देखिए करें नाडी को कहते हैं नाडी जो होती है मनश्य क You को पू सकती प्रदान करने काम हाती है और इस में भी तीन प्रदान नाड руб ती है तो मनश के अंदर सोचने समझने और कुछ कार करने की जो सक्ति प्रदान होती है वो नाड़ी के दोरा होती है सुसेम से तू और सेम से तू कहते हैं एक तरह से कहना चाहिए कि मनश्च के अंदर पर्याप्त इस्पूर्थी या सक्ति दायक तो उन बातों को मनश्च के अंदर डालना सक्ति किस तरह से आए उसके अंदर सोच विचार की सक्ति किस तरह से आए उसके विचार कैसे हो तो मनश्च के तो इस्वर के द्वारा जो सक्ति डाली जाते हैं नाड़ी के रूप में क्या है मनश्च को प्रदान होती है ऐसे ही यहां पर सुसेम से तू यानि कि जीवन की जो आखरी छड़ होते हैं वो क्या है उस पर जवाद में आ जाता है तो यह सोचता है कि अब मैं क्या करूँ मेरे पास कुछ है ही नहीं मैंने क्या किया ना तो इसवन को प्राप्त किया और ना इसवन के पती में समर्पती ही पाया तो आई सीधी रहा से गई नसीधी रहा तो यहां पर ललद कहती है कि ईश्वन ने तो क्या है मुझको सही रहा देकर और जीवन में क्या है मुझको अगसर किया पर दुम्हें क्या है अपने लक्ष से बटक गई तो सेम से तू पर खड़ी ती बीद गया दिना और जब क्या है जब अन्तिम समय आता आया तो मैं क्या है अपनी सारे कुछ छोड़ कर और बीते हुए समय को याद करने लगी कि मैं या तो जीवा नहीं बीद गया अम मैं किस तरह से इसरो को प्राप्त करूँ तो जीव टटो कुली कोडि ना पाए तो लाश्ट में क्या है कि जसे तरह से विकति के पास जपे से समाप्त हो जाते हैं अ उससा में कर किसी विकति को कोई भी वस्तौ है अगर आवशिकता पड़ती है तो जेब में क्या हाँ जीवा मैं कुछ प्राप्ति देनी होता है ऐसे ही पूरे जीवन निर्थक हो जाता है, जैसे कि एक धन के अभाव में प्यक्ति का जीवन निर्थक हो जाता है, ऐसे ही क्या है, पूरा जीवन इश्वर के अभाव में निर्थक हो जाता है, तो मा जी को दूं क्या उतराई, यानि कि जो इश्वर है, उस इश्वर को हम क्या देंगे, इ यानिकि हम ने क्या अपन पूरा जीवन यहों ही वितीत कर दिया इस एस्वर के पास पूंचने के लिए जो मार्ग था उसको उपने छोड़कर और दूसरा मार अपना लिया तो इससे क्या है कि ना तो इस्वरी प्राप्त हुआ और ना ही हमको कोई और वस्तोई की प्राप्ती ही हो पाए तो यह है भाई इसमें अब देखिए आगे तो पूरा जो मनिश्च का अपना जो पूरा लक्ष होता है इसको जब भूल जाता है मनिश्च जब उसके अंतिम छण आता है जाने का जब है सोचता है कि मेरा तो जीवन क्या बेर्थ ही हो गया यानि कि अब उसको अपना जीवन बेर्थ लगने लगता और कुछ समय ना और उस समय कुछ ना कर सकने की उसको अर्समर्थता बहुत महसूस होती है, वो पीड़ा दायक होती है, कि मैंने अपना जीवन योहीं गवा दिया। फिर देखे आगे, थल-थल मैं बसता है सिवही, भेदना कर क्या हिंदू-मसल्मा ज्यानी है तो स्वैम को जान बड़ी है साहिव की पहचान। तो यहां पर देखिए कवितरी बता रही है कि एक मनुष्यता और मनुष्य के भीतर क्या होता एक परमात्मा होता है, परन्तु मनुष्य ने क्या इन परमात्मा को ही अलग कर दिया। तो यह कह रही है थल थल में बसता है सिभी यानि कि हर जगे सिभ की महिमा है यानि कि भगवान सिभ है वो हर जगे बसते हैं यह सिभ को मानते थे जन्होंने सिभ का उदारन दिया है। भेद ना कर, क्या हिंदू मुसल्मा, यानि कि मनुष्य को क्या भेद नहीं करना चाहिए, कि यह हिंदू है या यह मुसलिम है, जानी है तो स्वैम को जान, जो व्यक्ति जानी होता है, वो मनुष्य क्या है, अपने आपको समझ, कि मैं हूँ क्या आकिर, मैं हिंदू हूँ या मुसल्माओं या एस्वर की संतान हूं वही है साहिब की पहचान जब मनुश्य अपने आपको जान जाता है तो वो एस्वर की प्राप्ति कर लेता है अन्यता वो इसी चक्कर में पड़ा रहता है कि मैं हिंदू या मुसल्मान हूं तो यहां पर देखिए जो सिभ है जो हिंदू मुसल्मान का जो भेद है ये इनों ने अलग अलग कि आए कि भाई हिंदू वो मुसल्मान में कोई भी भेद नहीं है बास्तम में दोनों क्या एक समान हैं अगर तेरे को अपने स्वेम की पहचान हो जाएगी तो तेरे को परमात्मा की भी पहचान सब्सक्राइब तो इस वीडियो को तो तो यहां पर क्या है कि आपको समझ में यहां पर आपका क्या है ललटे कार इसमाफ्त होता है वह इसके कोश्चन अंसर हम आपके लिए जाए तो आपका इस पार्ट नम्म 11 है वैसे पद्धिसंग्रें से ये दूसरा पार्ट है तो आपका एक पार्ट समाप्त होता है नमस्गा